आज हम लोग बात करने वाले हैं methylene blue liquid के बारे में बात करने वाले हैं। methylene blue के जो डोसेस है aquarium fish को कब देनी चाहिए वो सारी चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। methylene blue अगर आपको नहीं पता रहेगा तो मैं आपको मैं बता देता हूँ, ये ऐसा ब्लू कलर का लिक्विड रहता है। अगर आपके पास aquarium fish है तो आपके पास हंड्रेड एंड वन परसेंट ये लिक्विड रहेगा। अगर आप थोड़ा ब्रांडेड यूज़ करना चाहते हो तो बहुत सारे ब्रांड में अभी methylene blue का लिक्विड आता है। अगर कॉमनली बात करेंगे तो रिडॉल करके आता है। ऐसे भी methylene blue के लिक्विड्स है वो आपको aquarium शॉप में देखने को मिल जाएंगे। दोनों भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। ब्रांडेड जाने का तो बहुत सारे ब्रांड अवेलेबल है, तो कोई भी ब्रांड का आप ऑनलाइन आप परचेस कर सकते हो। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप वीडियो को अंत तक देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आने वाली है। हंड्रेड परसेंट आपको पता चलेगा कि मेरा फ़िश है अगर वो बीमार है और कौन सा एक्ट कर रहा है, कौन सा साइन शो कर रहा है, तो जाके आप methylene blue आप लिक्विड है उससे आप aquarium fish को Treatment दे सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन रहता है उसको आप प्रेस करो, क्योंकि ऐसे में नए नए वीडियोस लाते रहता है आपके लिए, वो भी हिंदी में। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। एक एक करके मैं आपको मैं बताता हूँ साइन, तो उस, उस सिचुएशन में आप methylene blue के डोसेस है आप यूज़ कर सकते हो। पहला जो साइन है वो है अभी आपके aquarium में नाइट्रेट का लेवल है बढ़ जाता है, तभी आपकी जो fish है वो वाटर के सरफेस पे आके ब्रीथ करने को चालू कर देते हैं, या फिर उनके जो गिल्स है वो ब्राउन हो जाते हैं, या फिर उनके जो गिल्स है वो रैपिडली मूवमेंट करने को चालू कर देते हैं, तभी आपको methylene blue है वो यूज़ करना चाहिए। मुझे हर एक बार कमेंट आता रहता है कि मेरी aquarium fish है ये गैस्पिंग कर रही है वाटर के सरफेस में, तो आपको हमेशा आपको ध्यान में रखना चाहिए कि आपके aquarium में जब भी नाइट्रेट का लेवल बढ़ जाता है तो ऐसे साइन है वो aquarium fish शो करता है, तो तभी आप उन्हें methylene blue से आप Treatment दे सकते हो। अभी नेक्स्ट है अमोनिया का जब भी लेवल है वो बढ़ जाता है तभी सेम aquarium fish है वो वाटर के सरफेस पे आके ब्रीथ लेने को चालू कर देते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं कि गास्पिंग फॉर ब्रीथ। fish की जो गिल्स है वो रेड और पर्पल हो जाते हैं, या फिर कोई भी ऐसे aquarium fish है वो बॉटम में अगर सुस्त हो गई है तो समझो कि आपके टैंक में अमोनिया का लेवल है वो बढ़ गया है। अगर aquarium fish के बॉडी के ऊपर, फिन्स के ऊपर रेड स्ट्राइक्स आ गए हैं, मतलब रेड पट्टे आ गए हैं, तो जाके आप methylene blue से आप पूरी तरह से aquarium fish को Treatment दे सकते हो। दोस्तों मैं बताता हूँ कि अगर कोई भी वाइट स्पॉट है, छोटा सा वाइट स्पॉट है वो आपके fish के ऊपर दिख रहा है, या फिर आपका जो fish है वो कंटिन्यूसली किसी भी प्लांट्स के ऊपर, कोई भी अगर डेकोरेशनल आपके aquarium में चीज़ें रहेगी उसके ऊपर कंटिन्यूसली स्क्रैचिंग कर रहा है, तो जाके आप समझो कि उसको methylene blue की आपको अभी Treatment देनी पड़ेगी। अगर कोई aquarium fish को पैरासाइट्स हुआ है, नॉर्मल पैरासाइट्स हुआ है और aquarium fish के ऊपर वेलवेट है, तभी आपको जाके methylene blue की आपको Treatment देनी पड़ेगी। इस तरीके के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि हम कैसे fish को Treatment करें, fish है वो एक जगह पे पोजीशन है वो प्रॉपर मेंटेन नहीं रख रहा है, या फिर aquarium fish है वो up and down continuously swim कर रहा है, तो जाके आप methylene blue का Treatment दे सकते हो। अगर अपने aquarium fish को कहाँ पे मूव किया है, मतलब एक टैंक से लेके दूसरे टैंक में मूव किया है, या फिर अपने कोई भी fish को ब्रीडिंग के लिए अगर कोई भी fish है वो प्रेग्नेंट है, जैसे कि लाइव बेरर में हम लोग करते हैं, वो जब भी कोई भी फीमेल वो बेबीज देने वाली रहती है तभी हम उसको अलग से शिफ्ट करते हैं, तभी जाके वो फीमेल वो स्ट्रेस में आती है, तो तभी आप methylene blue as a anti stress आप यूज़ कर सकते हो। में दोस्तों अगर आपके aquarium fish ने एग्स दे दिए हैं और अगर आपको प्रॉपरली हैच करने का है और अगर आपको लगता है कि वो एग्स को किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कौन सा भी बैक्टीरियल फंगल नहीं होना चाहिए, कोई भी पैरासाइट इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, आपके पूरी तरह से जो एग्स है वो सेफ रहने चाहिए, तभी आप एक माइल्ड डोसेस दे सकते हो methylene blue के आपके वो एग्स के लिए। तो दोस्तों ये सारे थे methylene blue liquid के यूजेस आपके aquarium में। अभी आपको पता चला रहेगा कि aquarium fish का जो साइन रहता है उसको देख के हम लोग कभी methylene blue का Treatment दे सकते हो। मैंने आपको video के शुरुआत में बोला था कि video बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अभी ये तो आपको पता चला रहेगा कि आपको कौन से कौन से साइन में आपको methylene blue है वो Treatment देने का है, पर मैं आपको आगे जाके बता रहा हूँ कि कौन से कौन से आप aquarium fish को छोड़ के आप कौन से कौन से और भी कोई लाइव है वो ओर्नामेंटल है वो हम लोग aquarium fish के साथ रखते हैं, तो उनको भी आप है methylene blue से आप Treatment दे सकते हो। जैसे कि स्नेल्स है तो उनको भी methylene blue से आप Treatment दे सकते हो, श्रिम्स है तो उनको भी आप methylene blue से आप Treatment दे सकते हो। अगर आपके पास ओर्नामेंटल क्रैब्स है वो अपने aquarium में रखा है तो उसको भी आप methylene blue से Treatment दे सकते हो। अगर आपके पास लाइव प्लांटेड टैंक है तो उसमें आप methylene blue का जो Treatment है आप अवॉइड करो, क्योंकि उससे आपके जितने भी सारे जो लाइव प्लांट्स है उनको दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों ये था मेरा video methylene blue के डोसेस के ऊपर। तो आप इस प्रकार से methylene blue है आप यूज़ कर सकते हो जब भी आप aquarium fish को बीमार देखोगे आपके aquarium में। तो I hope कि आपको ये video है वो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा और आपको इस video से बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारी आपको मिली रहेगी। अभी इस video को यहाँ पे एंड करने का समय आ गया है। मिलते हुए जैसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों take care everyone and bye.